As long as के बारे में आप लोगों ने कभी ना कभी तो सुना ही होगा। क्या आप लोगों ने so long as के बारे में भी सुना है? नहीं तो ये video आपके लिए है। Hello mere classy dosto, this is Ankit from ABC Skills and आज मैं आप लोगों के सामने लेकर के आया हूँ meaning of as long as and साथ ही साथ so long as. तो चलिए गाइस चलते हैं। तो गाइस सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता दूं कि so long as की जगह हम लोग as long as का यूज भी कर सकते हैं। इन दोनों का मतलब सेम है, इसमें कोई भी अंतर नहीं है। तो अब बात करेंगे इस फ्रेज के meaning के बारे में। तो गाइस as long as या फिर so long as, इस फ्रेज का मतलब है जब तक, यानी जब भी हम लोगों को गाइस कोई भी ड्यूरेशन देनी होती है कि इस समय तक मैं इस काम को करूँगा। आपने गाइस एक प्लान या फिर आइडिया आपके पास, लेकिन आप कहते हो कि इस प्लान को मैं यानी इस काम को मैं केवल इसी समय तक कर सकता हूँ, then we will use as long as या फिर so long as. इसको हम अपने सेंटेंस में कैसे कैसे फिट करेंगे, उसके लिए गाइस फिर से हमें चलना पड़ेगा अपने व्हाइट बोर्ड पर। जो आप लोगों के पास फर्स्ट सेंटेंस है वो है I will help you as long as I live, यानी मैं तुम्हारी मदद करूंगा, I will help you as long as I live, जब तक मैं जीवित हूँ। यहाँ पे गाइस आप लोगों ने एक ड्यूरेशन के बारे में बात की है कि मैं तुम्हारी इस ड्यूरेशन तक मैं तुम्हारी हेल्प करूंगा, I will help you as long as I live. अब गाइस चलेगी मैं अपने सेकंड एग्जाम्पल की तरफ। जो आप लोगों के पास सेकंड एग्जाम्पल है वो है I eat as much as I want so long as it is healthy. इसका meaning है आई ईट, मैं खाता हूँ, as much as I want, जितना मेरी इच्छा हो, जितना मैं चाहूँ मैं उतना खाता हूँ, so long as it is healthy, जब तक वो हेल्दी हो। अब यहाँ पे गाइस आप देख सकते हो कि हम लोगों ने so long as का यूज़ किया है, as long as भी हम इसके जगह यूज़ कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो गाइस उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये फ्रेज अच्छे से समझ आया होगा। अगर गाइस अच्छे से समझ आया है तो अपनी लाइफ को इम्प्रूव करते रहिए जब तक आप जीवित हैं। हम मिलेंगे आपसे next time, till then enjoy yourself, keep practicing and give your best shot.